नमस्कर दोस्तों मैं गतम सिंग आज आपके लिए लेकर आए हूँ काबली चन्ने खाने के फायदे और नुकसान दोस्तों आपको हम इसमें बताएंगे काबली चन्ना के फायदे और नुकसान दोस्तों आपको हम बता दे कि काबली चन्ना को छोले भी कहा जाता है यानि कि छोले खाने के फायदे बहुत ही टेस्टी लगते हैं छोले और बटूरे मैं आपको बताऊंगा इसमें छोले खाने के फायदे दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो फिली चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन दबादें ताकि अगले वीडियो प्रेनिफिकेशन आपको मिलते रहेगा तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं अब छोले खाने के फायता है सकहारी भोजन में विशेश स्वात के कारण काबली चना जिसे छोले के नाम से भी जाना जाता है बहुत ही लोग पुडिये हो चुका है स्वस्त की दिरिष्टी से छोले बहुत ही महतवपूर है इसमें प्रोटीन और विटामिन B6 अच्छी मात्रा में होते हैं इसके साथ ही फोलेट, मैगनिज और मैगनिसियम जैसे पोशक तत्तो की मात्रा भी अच्छी पाई जाती है इसमें कैलसियम, पोटेसियम और फाइबर भी होते हैं जो हमारे हिर्दे स्वस्त के लिए लापकारी होते हैं काबली चना के फाइदे बलड सुबर को कंट्रोल करें देखिए आपके सरीर में रख्त सरक्रा जो है नियतित करने के लिए छोले यानि चना का सेवन फैदे मन हो सकता है इसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स 28 होता है जो बहुत ही कम मत्रा में होता है यही कारण है कि छोले चना आपके खून में सुगर अस्तर को नहीं बढ़ने देता है कुछ प्रामभिक सोध है जो बताते हैं कि छोले चना का उपयोग करने वाले लोगों में मदमय के खत्रे कम होते हैं काबली चना के फायदे यानि वजन कम करने में देखिए असपस्ट बात है कि छोले में फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में होता है जो लंबे समय तक आपकी भ प्रोटीन वजन को नियंतित करने के लिए जाना जाता है काबली चना के फायदे कैंसर से बचने में सेलेनियम कैंसर परभाओं को कम करने में मदद कर सकता है जो कि हमें अधिकांस फलो और सब्जियों से प्राप नहीं होता हम इसे छोले चना से प्राप कर सकते हैं यही खन भीर से बाहर करने में सचंब बनाता है। सिलेनियम सूजन को भी कम करने में मदद करता है और टीमर की बृधी को रोगता है। छोले का सेवन बनाए हड़ी मजबूत, लोहे, फासफेट, कैलसियम, मैंगनिसियम, मैंगनिस, जस्ता और बिटामिन के छोले चन्ना में अच्छी मातरा में होते हैं, ये सभी पोशक तत्वा हड़ी की सनरचना और ताकत बनाए रखने में मदद करते हैं, फासफेट और कैलस कैलसियम, दोनों ही हड़ी की सनरचना के लिए महतवपूर है, काबली चन्ने के फायदे गर्ववस्ता के समय, देखिए ऐसे पोशक तत्वा जो गर्ववस्ता के दवरान आवस्यक होते हैं, उनकी अच्छी मातरा छोले चन्ने में मौजूद रहती हैं, इसमें फोलेट, फ कीव, दोसों और क्वाम वजन जर्म के खत्रे को कम करता है, गर्ववस्ता के दवरान फोलेट का और प्रयाप्त सेवन जर्म के बाद बच्चों को संकर्मण और बीमारी के खत्रे में डाल सकता है, इसलिए गर्ववस्ता के दवरान काबली चन्ने का सेवन किया जा सकता है, सफेद चन्य के फायदे आँखों के लिए देखिए बीटा के रोटीन की उपस्थिती छोले को हमारे लिए और अधिक उपियोगी बनाता है या दृष्टी की अवस्ता को बढ़ावा देने में मदद करता है इसके अलावा छोले चन्या में जस्ता होता है जो हमारी आँखों के लिए आवस्यक होसक तत्वा है या यकरित में बीटामीन ए को रेटीना तक ले जाने में मदद करता है जस्ता मैक्रोनी अप घटन की परगती को रोकने में भी मदद कर सकता है काबली चन्या के फायदे बालों के लिए देखिए प्रोटीन की प्रयाप मात्रा के कारण छ प्रयागिनिज की उपस्तिती आपके बालों को मजबूती दिलाने में मदद कर सकता है तो छोले में बीटामीन ए और जस्ता भी होते हैं जो डेंडरफ से लड़ते हैं काबली चन्या का सेवन एनेमिया को रोके देखिए छोले चन्या लोहा का अच्छा सरोत हता है जो आप प्रते बच्छों को एनेमिया के खत्रे से बचाने के लिए छोले चन्या का सेवन करना की सलाह दिया जता है काबली चन्या खाने के नुकसान क्या है अब आपको हम बताएंगे कुछ लोगों में छोले चन्या खाने से पेट की एठन और अत्याधिक गैस बन सकती है छोले का सेवन करने से आपके पाचन तंतर में फाइबर की अचानक बृधी के कारण पेट खराब हो सकता है या पेट की एठन हो सकती है काबली चलौना का अधिक सेवन करने से गैस के कारण पेट में दर्थ की समभवना जो है संभावना आपकी बढ़ सकती है दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देजी और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो अपली चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तो आपको हम बतादी कि हमारा अगला वीडियो होगा पालक खाने के फायदे दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिएगा थैंक्यू दोस्तो रादे रादे दोस्तो